हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं शिपिंग कॉर्पोरेशन इंडिया की। क्विकली analysis देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आप देख रहे होगे स्टॉक चैनल में ही ट्रेड कर रहा है। पहले भी analysis करे थे स्टॉक के, ये वो कहीं लेवल थे जहाँ पे analysis करे थे, और एट that time मैंने कहा था कि स्टॉक में ये वाला जो लेवल रहेगा पूरा, ये बहुत क्रूशियल है, क्योंकि आप देख रहे होगे कि इस लेवल में स्टॉक ऊपर भी नहीं निकल रहा है और नीचे भी नहीं जा रहा था। ये एक फंस के रह गया था और फ्रस्ट्रेशन वाला मोमेंटम रहता है जब ऐसे स्टॉक फंस जाता है कहीं भी, कोई भी अपवर्ड मोमेंटम या डाउनवर्ड नहीं देखने को मिलता है। वेल कंसिस्टेंटली छः दिन की एक लूजिंग स्ट्रीक में आप देखोगे स्टॉक काफ़ी नीचे आया और स्टॉक ने 127 तक के टारगेट्स भी देखने को मिले। इस लेवल पे स्टॉक ने एग्जैक्ट सपोर्ट लिया है, क्योंकि यहाँ पे पहले भी सपोर्ट था इस जोन के आसपास, यहाँ से इसीलिए सपोर्ट देखने को मिला है। सपोर्ट के बाद दो दिन में स्टॉक ने वापसी दिखाई है। अब बाय मंडे अगर स्टॉक फिर से वापसी दिखाता है और आप देखोगे 147 का level and to be precise 150 का लेवल अगर ब्रेक करता है यहाँ तक का, तो फिर अपन को ऊपर के आंकड़े देखने को मिलेंगे इस लेवल के पास। अगर ये लेवल के पास नहीं जा रहा है और यहाँ से फिर से रिजेक्शन ले रहा है, या फिर आप ये मान लें कि थोड़ा सा ऊपर जाके 145 के आसपास से रिजेक्शन लेता है और फिर नीचे आ रहा है, तो फिर आप देख लीजिएगा कि स्टॉक आने वाले कुछ दिनों में नीचे की दिशा पकड़ेगा। बाकी सारी चीज़ें फिर रहेंगी अपने नतीजों पर डिपेंड, क्योंकि नतीजे तीन नवंबर को हैं। नतीजे अच्छे रहेंगे तो फिर स्टॉक उसी मोमेंटम को पकड़ लेगा, अच्छे रहेंगे और मार्केट को नतीजे पसंद आते हैं तो स्टॉक बुलिश मोमेंटम के साथ कैप्चर करेगा और ऊपर चलना शुरू करेगा। अदरवाइज स्टॉक नीचे लोअर लोज लगते हुए जाएंगे और हंड्रेड के अराउंड के टारगेट फिर से दिखाएगा। साइकोलॉजिकल लेवल भी है और चैनल में ट्रेड कर रहा है तो चैनल भी वहीं पे एंड होता है हंड्रेड के अंदर। उसके बाद स्टॉक में निकलेगा तो वीकनेस आएगी थोड़ा बाहर को। तो ऊपर की दिशा के लेवल्स तो मैंने आपको यहाँ क्लियर कर दिया कि कैसा रहने वाला है। जो भी लेवल रहेगा 140 क्रॉस के बाद ऊपर आप देखोगे 150 के आंकड़े मान लीजिए, ये लेवल जब क्रॉस निकल जाएगा, हो जाएगा, तब फिर आपका ऊपर के रिवर्स जो रिजल्ट हैं वो थोड़े बेहतर रहेंगे। फिर आप 166 के टारगेट लेके चल सकते हैं, 166, 165, फिर वहाँ पे हर्डल फेस होगा, क्योंकि वो अगर लेवल ब्रेक हो जाता है तो फिर वो ब्रेकआउट लेवल बन जाएगा। क्योंकि स्टॉक चैनल में ट्रेड कर रहा है, काफ़ी लंबा समय हो गया है और चैनल में धीरे धीरे बुलिश मोमेंटम पर तो है, बट कोई एज इन बड़ा ब्रेकआउट नहीं आया है स्टॉक में कि कोई चैनल ब्रेक करके स्टॉक ऊपर की तरफ निकले। तो यहाँ उम्मीदें ज़्यादा रहेंगी 165 के आसपास। नीचे की दिशा के लिए एक दो आपको और बता देता हूँ। फर्दर अगर फॉल करेगा आने वाले दिनों में, क्योंकि दो दिन में आप ये मत समझिए कि स्टॉक बुलिश हो गया और फिर से भागने लगा। अभी स्टॉक बुलिश नहीं है, अभी बस इतना मान के चल सकते हैं कि ऊपर से कंसिस्टेंटली छः दिन के रिजेक्शन के बाद एक छोटा सा पोटेंशियल आया है स्टॉक में कहीं ना कहीं और थोड़ी बाइंग हो रही है, या फिर आप ये कह दो पुलअप आया है छोटा सा। और जब भी आप देखोगे स्टॉक कंसिस्टेंटली गिर रहा हो तो थोड़ा सा ऊपर एक छोटा सा हाई बनता है जस्ट एज अ ट्रैप, वहाँ पे रिटेलर्स ट्रैप हो जाते हैं और यहाँ पे किस कई लोगों ने बाइंग भी अच्छी खासी ले ली होगी। तो मैं भी कुछ नहीं कहा जा सकता, बाय टुमारो एक सडन फॉल के साथ साथ स्टॉक 129 के लेवल तक फिर से आ जाए। एंड बाय, क्योंकि जब बढ़ता है स्टॉक तो फिर आपने उस टाइम भी देखा है कि ऐसे ऐसे बढ़ेगा, और फिर एक छोटा सा यहाँ पे पुल बैक भी आता है, नीचे को जाता है, जो इतने नीचे चला जाएगा, फिर एक सडन नेक्स्ट डे बाय आता है। बढ़ने के साथ जैसे सिनेरियो बढ़ने का रहेगा वैसे ही स्टॉक का नीचे गिरने का भी रहेगा, ऐसे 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 ही मोमेंटम चलते हुए आपको एस सी आई में दिखेगा। तो होपफुली यहाँ मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.